कि नमस्कार मैं शान चौधरी आप सभी फीचर ऑफिसर का स्वागत करता हूं और सट भी विपेसी परिक्षा को ध्यान में रखते हुए आज हमको जेए विख्यान की कि शुरुवात करेंगे जैनेटिक्स को कल हम लोगों ने देखा था पिछली कुछ क्लासेज में और थोड़ा टैक्सोनॉमी के बारे हम बात की थे अंकला को आगे बढ़ाते हैं चलिए प्रश्ण नमबर 886 आपके सामने है प्रश्ण कहा रहा है कि इना बाइसेक्शल या पुमंग हो गया आपका जो फूल होता है उसका मेल पार्ट है और जो फीमिल पार्ट है उसको का जाया गायनोशियम या जायांक ठीक है अब होता क्या है देखिए दो तरह के रिप्रडॉक्षन अम लोग पढ़ते हैं प्रश्ण प्रक्रिया एक होती असेक्शॉल और कि एक ही पेड़ होगा है ना उसी से आगे प्रश्ण प्रक्रिया को मिला के यह होगा कि जो आगे नया जीव बनेगा या आगे जो नया जनतु बन रहा है वो क्या होगा एक एक दो कॉपी होंगी अगर दो भागों में तूट रहा है जैसा हम लोग अमीबा के केस में देखते हैं वो और सेक्शॉल रिप्रडॉक्षन ने दो भाग में एक कोशिका तूट गई है सेल का विभाजन हो गया तो क्या होगा ऐसे में कि जो आगे आने वरी संतान होग ठीक है और जो सेक्शल रिप्रडॉक्षन होता है उसमें क्या होता है एक नर होगा एक मादा होगी आदे आदे सेल उनसे आएंगे और तम जो नई संतान होगी उसका निर्माण होगा और उसमें दोनों के माता के और पिता के दोनों के उसमें लक्षर पाये जाएंगे ठीक यह उसी फूल में होगा जिसमें सेक्शुल रिप्रोड़क्शन होता है और सेक्शुल रिप्रोड़क्शन के उपर ज्यादा बढ़िया माना जाता है क्यों इससे क्या नई इसपीसीज डेवलप होगी जब मिक्शर होगा अपस में फिर अगर मान लेजिए कोई महामारी फैलती है और किसी एक जीन पर अटेक करती हों किसी एक टाइप के जीन पर और अगर सभी एक दूसरे की कॉपी होंगे तो पूरी पूरी प्रजादी ही नश्ट हो जाएगी परन जीव बच्चाएंगे यह तो आपको पीछे की इसकी बायोजी एवोलेशन की बता दी अब उसी चरण में आगे इसका चर्चा की जाए तो देखिए एक जो भाइलेंगी फूल होता जो है मेल और फिमेल पार्ट अन्रोश्यम गानुश्यम दोनों मजूद होते हैं अब होत सब्सक्राइब फूल से निकल रहे हैं ऐसी स्थिति से बचने के लिए कि उसकी पेड़ की या उस पौदे की आगे जलके प्रजाती नश्ट ना हो जाए उसके लिए सेक्शन रिप्रॉडक्शन होता तो पेड़ नहीं या नेचर नहीं क्या किया है उसके साथ कुछ चिंज करना ठीक रहेगा तो समझ में आएगा जिसको नहीं भी पता होगा उसे अब ही कह रहा है कि अगर दोनों अलगलग समय परिपक हो रहे हैं तो ऐसा क्यों हो रहा है सेक्शन रिप्रॉडक्शन के लिए कि मेल पार्ट जो है उसका वह फिमेल पार्ट को पर्टिलाइज ना कर दे उसी फूल के तो अब इसमें क्या है कि अलगलग समय परिपक होंगे तो क्या होगा मान लेजिए कि मादाफाग पहले परिपक हो गया पुर्ष भाग में जो है पॉलन ग्रिंस नहीं आए हैं जिसको हम कहते हैं एंथर भी कहते हैं ठीक है वह अभी डवलप नहीं हुए ह जिसको पराग बोलते हैं पूल का हिंदी में तो ऐसी इस्तिति में क्या होगा जब परागी विक्सित नहीं होंगे तो जो फीमेल पार्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं पिस्टिल उसके उपर यह तो यह अगर इसका फीमेल पार्ट है और ऐसे मेल पार्ट बना रहा था किसी दूसरे फूल से पराग लाना पड़ेगा ऐसी स्थिति के बारे में पूछ रहा है अब आपको नीचे चारा अलग लग स्थितिय नहीं है हेट्रोगैमी हर्कोगैमी डाइकोगैमी और मोनोगैमी देखिए पहले तो मोनोगैमी नाम का कोई पॉलिनेशन की प्रक्रिया प्रागन की प्रक्रिया नहीं होती मोनोगैमी होता है एक ही कुल में जब आपस में शादिया हो जाती नहीं देखिए मोनोगैमी में एक ही व्यक्ति एक ही शादी करेगा जैसे सनातन धर्म में होता है उसको मोनोगैमी कहा जाता है चली उस बाग से है टिन डब ये तेन जो प्रक्लिए प्रागन की अलग लग प्रक्लिए और पहले देखास होता है यह फोल से और यह फूल में क्या होता है अलग अलग तो इसमें क्या होगा कि को मादा भाग है फूल का या जो फिमेल पार्ट है कौन सा गायनोशय में जैयांग उस पर जो पराग आ रहा है जो पॉलन आ रहे हैं वो किसी दूसरे फूल से आ रहे हैं तो ऐसी प्रक्रियाव कहा जाएगा हेट्रोगैमी ठीक है हर्कोगैमी क्या है आप देख रहे हैं option B को हर इसका मादा भाग है जो जैयांग या गायनोशय में यह मूचा है लंबाई में और यह छोटे हैं तो सेल्फ पॉलनेशन की प्रक्रिया जो है अपने आप उड़के पहुंच आने की इसको फूलन रोग दिया इस तरह की जो पॉलनेशन होता है यह काया था हर्कोगैमी ठीक छीका वीवाज़न है क्यों अलग ब फूल से कह सकते तो चैसर है इंगी मैं अलग ब फूल से से आएगगे प्रश्ण नंबर 887 आपके सामने प्रश्ण पूछ रहा है कि सैफरेन्स डायेट मिक्षर ओफ जो केसर होता है मसाले की तोर पूत्पन जो हम लोग उपयोग करते हैं वो किसका सुखाय हुआ मिश्रण है क्या वो पंकुड़ी और छाल है क्या वो फूल के बीज बिनाने वाल भागें सीट फॉर्मिंग पार्ट ऑफ फ्लावर क्या वो पत्ती और फल है क्या वो बीज और कलियां है या उप्रोक्त में से कोई नहीं तो देखिए केसर जो होता है फूल के बीज बिनाने वाला भागें अब फूल का बीज कौन बनाता है तो बनाएगा कौन अन्डोशि इस्टेमेन और पॉलन ग्रेंज इसको एंधर भी यह भाग जो होता है यह केसर का सुखाय वह भाग होता है चलिए प्रश नमबर 187 को आमने सही उत्वर देखा ऑप्शन बी आगे बढ़ते हैं रेशे ही तो होते हैं इसके जो केसर के होते हैं रेशे ही तो है देखे होंग जाने सबस्क्राइब केसर का अत्वादन होता है और यह एक तरह कि मिट्टी पाएब जाती है इसको करेवा करेवा तो यह कैसी मिट्टी है घाटियों में पाए जाने वरेवाद के ने मिट्टी है जहां पर यह पर आगे बढ़ते हैं अ आप वह होगा जिसमें रिट के अधि नहीं पाए जाएगी वह इंवर्टीब्रेट कहलाएगा आपके शुरू किये आपके ऑप्शन दी होएं इस्कुट ऑप्शन भी कहा रहा है शार्क मचली ऑप्शन सी कहा रहा है ऑक्टोपस ऑप्शन डी कहा रहा है जैली फिश होए अब बजग tis up और जिम्हें नोलाक कि अब विद्व weyer बगज से क्ति होए उस सही होगा इसकी जोस्कर होता है तो ओफ्वेलिंगे अब है कि ममलस्कका के भीतर है हूं से媽 Kingdom म मॉर्लात्य होता हूं सी गीजूच के बीतर है अक्टोपस भी मोलस्कका के भीतर सबसे बढ़ी है और अगर देखा जागी पानी का जीव सबसे बढ़ा कौन है तो फिर वह हम लोग वेल मशली को बोलते हैं और उसमें भी ब्लू वेल नीली जो वेल मशली होती है उसको ठीक है चले आगे बढ़ते हैं प्रश्ण नंबर 888 का देखा हमने सयूतर ए हो जाएग और इस्कुड में भी ना एक रहती है जिसको बोलते हैं जाएंट इस्कुड वो सबसे बढ़ा होता है और इसकी लंबाई मीटरों में होती है चोटी मोटी मशली नहीं है ठीक है जाएंट इस्कुड होती है विराट इस्कुड समझ लीजे चले प्रश्ण नंबर 889 आपके सामने पूछ रहे है एसे पौदे जो अनर पौदों पर निर्वर करते कि सीज के लिए था पानी के लिए भोजन के चाया को को कि अब मेक्रेनिकल सपोर्ट का मतलब आपने आपको सहरा देने के लिए साहरे के लिए तो यह ही इसका सही उत्तर है सहरे के लिए होता है व्यक्त के इसको कैसे समझेंगे कि यह जो एप फाइट होते न अ है कि कि कंजोर पेड़ होते और इक होते हैं यह ते यह मिलते हैं एक्यूटोरील रीजन में वह प्रायाइपा जाएंगे एमजन के जंगल में और वहां क्या होता है कि क्योंकि वर्षा अधिक होती है छोटी वनस्पति है वो जमीन पर नहीं उपस्ति है कि सुर की रोष्णी नहीं पहुंचे की तो पेड़ कैसे जमेगी तो एसी स्थिति में क्या होता है यह यह जो एपिफाइट्स है यह क्या होता है बड़े-बड़े पेड़ों के उपर जमते और यह उनसे कोई अपना प्राइदे हो गया है ठीक है एक फूल होता है और काइट और शिट्स कहले जी बड़ा सुंदर फूल होता है यह वोटल वगरा में रखे रहते हैं एक तरह का एपिफाइट है चलिए प्रश नंबर 889 का हमने देखा ऑप्शन एक आगे बढ़ते हैं प्रश नंबर 890 आपके सामने हैं प्रश नंबर 890 आपसे पूछ रहा है कि स्पाइडर्स अडिफ्रेंट फ्रॉम इंसेक्ट्स बिकॉस देफ मकडिया कीडों से भिन होती है क्योंकि उनमें कितने पैर होते हैं उसके पूछ देखे कीडों से तात पर यह है आर्थोपोडा से आर्थोपोडा एक फाइला में जिसमें सारे का जाता है कीट समुए है इंसेक्ट्स इतनी भी है वो इसी के वितर आती है अब क्या है ना आर्थोपोडा भी जो है इसमें भी विभाजन है जैसे हम लोग स्टंधर सबात इस तरह आर्थ्ट्वोडा में वी ओता है इसमें क्या म्कडिया है यह जाते हैं कै Remo क्रेटा में केली क्रेटा अब इसमें क्या होता है यह जो केली क्रेटा है इसमें जो आती है मकडी और मकड़ी के होते हैं आठ पैर पहनी बात अब इसमें कैसे विभाजन होता है एक तो यह मकड़ी वाला के लिग्रेटा हो गए एक कांतर जो लंबी हो थी इसके धेर सारे पैर होते हैं एक वो विभाजन निकल गया एक में आ गए आपके कोक्रोच जिंग और ये सब और एक म प्रश नंबर 890 का त्यूत तोर हो गया ओक्षन ए आठ पैर और जो आम कीड़े होते उनमें पाई जाते हैं 6 पैर कोक्रोच को देख लिए 6 पैर होते हैं दो दो के 3 जोड़े होते हैं इसमें ठीक है प्रश नंबर 890 हमने देख लिया आगे बढ़ते हैं प्रश नंबर 891 तो च्यान वे आपके सामने यह पूछ रहा है to study meiosis in plants the best part would be पौदो में अर्ध सूत्र विभाजन का अध्यन करने के लिए अर्ध सूत्र विभाजन का अध्यन करने के लिए सबसे अच्छा कहां से दिखा जा सकते है देखें पहले meiosis को समझ लेते हैं तो कोशिगा विभाजन के न सेल डिविजन के दो टाइप होता है एक होता है meteosis दो क्या तीन होते हैं न बताते हैं कि विभाजन नहीं होता तो उसको छोड़देते मेचि प्रक्रिया में क्या होता है जो आगे बनने वाली संतान हैं जिनकों पूलते हैं तो इसमें क्या होता जब एक ही मादा होगी जिससे आ रहे हैं दो बच्चे जिसमें पिता का कोई रोल नहीं है तो ऐसे स्थित्र में क्या होगा जो बच्चे होंगे खुबँ माता के नकल होंगे पहली चीज दूसरा जितने इक क्रोमोजोम माता में थे उतने ही इन बच्चों में आएंगे पूरे-पूरे थो अगर एक ये मादा है तो इससे दो बच्चे बनेंगे अँभा फड़ा च्छौ दारण है उसका उससे दो बच्चे बनेंगे इनम ही संतान को उत्पन करते हैं, इन में से आदे माता से आएंगे, आदे पिता से आएंगी, और नई संतान बनेगी, तो क्या होगा, माता में मान लेजी इनसानों का उधरन लेते हैं, इनसानों में 46 हो मुझों पाए जाते हैं, 46, ठीक है, अब और 46 ही पिता में होंगे, तो जो तो इसी प्रक्रिया जिसमें आदे माता से हैं ये पिता से सहय जाता है मियोस्स इस समझ में आ हुँआ उपहटा देते तुम हमाने प्रशन पर आते हैं । अब ये जो विभाजन की प्रक्रिया है यह कहां पर सबसिच्छी देखी आ सकती है क्या यह root apex मतलब जड़ों में देखी जाती है जड़ों का जो आगे वल अहस्ता होता है उना शीर्ज भाग इसको बोलते है root apex एंथर्ष पराकोश में शूट एपक्स का मतलब हो गया जो शीर्ज भाग हो गया किसका तने का तने का जो शीर्ष भाग हो गया वो गया और ऑप्शन डी आपका कहा रहा है स्टोमेट आई है रंद्र पत्ती के नीचे होते तो देखे आपको किवली खोजना है कि प्रज्णन की प्रक्रिया पेड में कहां होती है किसी भी पौधे में आपको सही उत्तर मिल जाएगा तो प यृव जड़ों में तो हो नहीं सकता जड़ों में क्या होगा मियॉसिस ना हो कि मिड्यॉसिस की प्रक्रिया हो गिए सेक्स ल नहीं पार जाते सेक्स ??? होने ज़रूरी है म। hon माता और पिता Après méth मेल और फ मिल say हो सकते अ तो यह होना जरूरी तो क्या उसा ही उतर होगा ओप्षिन भी ठीक है प्रश्च नम्बार 91 ने देखा आगे बढ़ते हैं प्रश्च नम्बार 892 आपके सामने प्रश्च बूच रहा है विच आप दे फॉलाइंग अंडरग्राउंड प्रडियूस वेजटेबल्स इस खूट में से कोई नहीं एक से अदिक अब यहां ओप्षनों को देखते हैं कि करके देखते जाते तो जडों में रूपांतरन क्यों हो दो यहारे पहली चीज्ञें पेड़ अधूर Kr उना फंदा कि भाना है वह वह समाल हरा है यहाद है कुछ जड़ में रखते हैं कोछ दन है जो है वो तना है च्छिक कर आप देखें प्याज को तो असके नीचे प्लूम के बाड़ा जो होता है उसको आप रख दीजे उसमें से नई किलियां फूट आती इसी विज़े से और यह किलियां किसमें फूट थियां अमुवन तने में तो समझने के लिए है तो आलू जो एक तना । कि ना जमीन के नीचे हो रहा है प्याज आलू तो उससे कोई मतलब नहीं हमें जीमी कंद या सूरन कहीं इसको सूरन भी कहा जाता है या इंग्लिश में कहा जाता है इसका सहीत तर गया हो गया option A प्रश्च नमबर 892 का आगे बढ़ते हैं प्रश्च नमबर 893 आपके सामने हैं प्रश्च आपसे पूछ रहा है कि plants growing on rocks are called चटानों पर उगने वाले पौदे क्या कहलाते हैं क्या यह घलोफाइट्स हैं क्या जीरोफाइट्स हैं क्या क्राइफाइट्स हैं क्या लिथोफाइट्स हैं अब बताइए अलग अलग प्रकार के आपको दे दिगए आपको इसमें से चैन करना है तो देखिए जो हे भी लेना देना नहीं सुंद्री विरक्च जो है वो हेलोफाइट्स के भीतर आता है जीरोफाइट्स जीरोफाइट्स कहां उखते हैं मरूस्थल में डिजर्ट एरिया में जहां पानी की बहुत ज्यादा कमी होती है इसका उधारन केक्टस नागफनी बड़ा अच्छा उधारन हो गया है न जड़ें बहुत लंबी होती है इनकी फिर बात करते हैं क्रायोफाइट्स की तो ऐसे पौदों को बोला जाता है जो कहां उखते हैं जहां बरफ होती है न जो टापान होता है वो जीरोगे नीचे होता श्रह का मतलब है सब जीरो जीरो स क्यूंघ नीचे जहां ता प्रशी को क्या जाएगा क्रायो है तो क्रायोफाइट्स मतलब यूंघ प्यार घंपặर करनया माला त्थीके तो क्रायोफाइट्स हो गया तो प्लांट्स लिवेंग इन हाईस यास नो तो हमार्स जो North Pole है, त्री गुलार्थ नॉर्दन हमे स्फियर में जो नॉर्थ पूल है और नीचे साथ पूल एंटार्टिक वाला इससा वहां क्राइवफाइट्स में क्या आएगा तो इसमें आएगी मुक्ता श्यावाल आएगे लगी आएगी अगर आप कहेंगे तो उसका नाम बता देते हैं क क्लाइडोमोनाज आते हैं इसमें आ है कि यह एक शावाल है चाहे तो याद रख सकते हैं वैसे अत्रिक जानकारी आपके उपर हैं क्लाइडोमोनाज जो हैं वह एक क्लाइटो मेलिजा इसमे सहि опас फोजारन है है कि यही सही होता रहें लिजसफंप्र का मतलब क्या है मुश् पौदे उगते हैं उनको कहा जाता है लेथोफाइट्स ठीक है प्रेश नमबर 893 का सही उत्तर हो गया option D आगे बढ़ते हैं चन्दमनी आई है सकेडमी 67 तो 68 BPSC के लिए लेकिया आए मेंस optional course इसमें GS की classes हमारे हैं 2 October से शुरू हो रही है और optional test series हमारे हैं एक October से शुरू हो गई है यहां बीस टेस्ट स्पून रूप से discussion के साथ कराए जाएंगे आप लोग अधिक जानकारी के लिए 800-2255-086 पर कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं प्रशन नमबर 894 आपके सामने है प्रशन आपसे बूच रहा है इसको समझ लेते हैं तो इसमें परशान मत हुएगा कि लावा सिमबाइस नहीं होता है इसलिए में अलग इसमें आपको चीजें पता चलें चलिए पेड होता है कायस नम का जो कायस नम व्रक्ष होता है इसमें क्या होता है इसकी जड़ें होती है उसमें इक कोलरोड रूट पाए जाती है अब इसका यहां से क्या संबंद है तो इसमें क्या होता है जो कोलरोड रूट है मतलब कायस पेड़ की जड़ें है इसकी जड़ों में रहती है साइनो बैक् वो उसकी जड़ों में पाया जाता है जो इसके लिए nitrogen fix करके देता है मिट्टी से ठीक है तो इसलिए इसको डाला है यहां बैराल प्रश्ण का ही सही उत्तर नहीं है आगे बढ़ते हैं लाइकिन आपको पता है एलगी और फंगी के बीच में symbiotic relation है कवक और शहवाल की बीच में यह बात किसकी कर रहा है कवक और उच्चु पाद होगी तो यह option गलत हो गया option C की बात करते हैं जोला तो जोला क्या है यह एक काई है एलगी है एक तरह की और यह कहां होती है यह पा दुधरीजीघ कैश्य का दूद बढ़ाने लेगर भी दिया जाता है उनके चारे में मिला की दिया जाता है इसमें प्रोटीन बहुत पाया जाता है काई मैं यह भी नहीं है, माइकोरीजा, तो माइकोरीजा जो है, माइको का मतलब हो किया, फंगस, माइको आप पहचानने के लिए देख सकते हैं, अगर गए माइको शब्द आप सुनें, तो समझ लिजेगे, फंगी से कही ना कही, फंगस से आपके, कवक से कही ना कही, यह मिल रहा है, तो माइकोरीजा जो है, यह इसका सही उत्तर है, इसको समझ लेते हैं, माइकोरीजा क्या होता है, बड़े-बड़े पेड़ों की जड़ों में, यह फंगस या कवक पाया जाता है, अब इसका क्या हो, उप्योंगे, यह फंगस है, यह मिट्टी से पोशक तत्व निकाल कर पेड़ को देता है, जैसे फॉस्फोरस को निकाल के देगा, पानी भी सोक कर देता है पेड़ को, यह नो तो पेड़ का भी फायदा हो जाता है, ठीक है, प्रश्ण नंबर 894 का, सही उतर क्या हो गया, उप्शन डी, आगे बढ़ते हैं, प्रश्ण नंबर 895 आपके सामने है, प्रश्ण पूछ रहा है, निमली कितमे से कौन सा सुमेलित नहीं है, इसमें देखिया अलग अलग, आपको दिये हुए हैं, इनमें से देखना है कि, सुमेलित करना, कौन सा सही सुमेलित नहीं है, नहीं का चैन करना, गलत वाले का, चलिए, ऑप्शन यह कहा रहा है, केरटीन, केरटीन क्या है, हेर प्रोटीन है, इस बात सही है, केरटीन जो नामक प्रोटीन है, यह हमारे बालों में, और हमारे नाखुनों दोनों में पाया जाता है यह तो सही हो गया बी की बात करते है एलोवेरा एलोवेरा एक एंजियो स्पर्म है तो गौर पाठा जो होता है उसको इंगलिश में एलोवेरा कहते है गौर पाठा कह रहा है एंजियो स्पर्म है तो एलोवरा एंजवरा एंजवरा में फूल नकलता है इसमें जड़ भी योती है पतिया होती है जो हम लोग हरी अभी पतियां देखते हैं जिसको काटके उसमें से जैल निकाला जाता है एलोवेरा का वो उसके पत्तिया है ठीक है इसमें तना भी होता है जिससे पत्तिया निकलती है और फूल भी आता है तो इसमें सारे एंजियोस्पर्म के लक्षन पाए जाते है इसलिए एलोवेरा को ना fountain of youth भी कहा जाता है fountain of youth या जवानी का फवारा ठीक है तो इसको कहा जाता है इसको खाते रहे तो आपके शरीर में तंद्रुस्ति बरकर आप रहे इसलिए इसको fountain of youth कहते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं खमीर खमीर में fermentation के लिए काम में आता है क्यूलन की प्रक्रिया में सही बात है आप इसको इसको लगा देजिए उसमें आटी में और आटा फूल जाएगा थोड़े दिर बाद है ना यह सही है ब्रैट बनाने की प्रक्रिया ऐसी से होती है ऑप्षन डिगल है नेफ्द इनीज़ एक परजीवी अंजहेसपर तो देखिए नेफद इनीज़ होता है आपका Puiser को जो परजीवी नहीं है मासारी पोदा है ठीक है कर्निवारस प्रजीवी हो गया कि दूसरे परनिर बश करे पानी और खाने के लिए और दूसरे पेड़ का नुक्सान हो ऐसी स्थिति को कहा जाता है पर जीवी या पेरिसाइटिक नुट्रीशन और यह क्या कार्णी वोरस है यह किसी पर निर्वर नहीं करता है अपना खाना स्वयम पकड़ता है मक्थी को पकड़ेगा पचा लेगा तो यह हो गया गलत की खोच करनी थी यही आपका सही उक्तर हो जाएगा प्रश्ण नंबर 895 का चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्ण नंबर 896 आपके सामने है प्रश्ण पूछा है निमलिकित में से कौन सा जन्तु समूं रात्री चर प्राणी है नॉक्टर्नल एनिमल्स कौन सा ह है इनमें आपके ऑप्शन दी हुए मच्छर चमकादर उल्लू यह संबात सही है अब यह मत कहिएगा कि मच्छर जो है वो दिन में भी निकलता है डिंगू वाला आम तोर पर जो मच्छर है वह रात्री में ही काटते हैं दिन में अगर मच्छर आते हैं ऐसा नहीं पर इनको तो रात्री चरी ही कहा जाता है ना नॉक्टर नहीं मल चमकादर और उल्लू पह तो कोई संशय नहीं चली ऑप्शन भी आपका क्या गह रहा है कि मच्छर गौरईया और श्रिव श्रिव इतला का चूहा हो गया तो गौरईया जो होती है चड़िया यह तो दिन में निकलती है अपना भूजन ग्रेंड करती है यह होगा नहीं सी ऑप्शन क्या कह रहा है मक्खी जो हमारे घर में आम तोर पर मिलती है तितली और तोता तो इतीनों जो है रात्री चर नहीं है नॉक्टरनल नहीं दिन में देखते हैं ठीक है ऑप्शन डी कह रहा है उल्लू चमकादर और चील तो देखें उल्लू और चमकादर तो रात्री चाह रहे हैं नॉक्टरन अनिमल से पर जो चील है यह दिन में शिकार करती है जो यह गल है यह भी नहीं होगा आपके सही उत्तर क्या हो गया ऑप्शन ए आगे बढ़ते हैं प्रशन नंबर 897 आपके सामने हैं प्रश क्यों नहीं पूछ रहें कि इनमें से आ और क्या है कि परयावण से अधिक अपने शरी का टापमान बना लेते हैं इंसान का जो शरीर है उसमें मोमन 37 degrees centigrade के आसपास टापमान होता है प्रयावारण से अधिक मात्रम में हमारा टेम्टरेचर बनता है तो देखे यह तो गलत हो गया अगर उत्तर भारत में ही देखा जाए अगर तो गर्मियों में पारा क्या 45 डिगरी को उपर निकल जाता है उसे सिती में हमारे शरीर का तापमान तो कैताले जिगरी नहीं हो था बुखारा जाएगा तो यह तो गलत हो गया गरम खून वाले दो ही तरह के दो जीव है या तो चिडिया है या हम लोग है और गरम खून वाला क्यों कहा जाता है उसी का पूछा दूसरा कहा रहा कॉंस्टेंट टेंपरेचर ओल दर टाइं पूरे स ट्रांसलेशन में गलती होगी आप लोग इंग्लिश वाली साइट देख लिएगा कॉंस्टेंट टेंपरेचर मतलब एक ही जैसा शरीर का तापमान बनाए रखते हमेशा ऑप्शन सी क्या कहा रहा है वायू मंडल तापमान के ब्राबर इक्वल टू एक्मास्फेरिक प्रिचर और पर्यावरन वाला क्या वहां ज्यादा यह कि टापमान के बराबर तो ऐसा भी नहीं है तो 45 इगरी वाला से ही उदार्यत समझें तो यह गलत हो जाएगा दी क्या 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 परावरन से गम तो वहां भी यह उदारन आप देख लेजिए 47 और 45 वाला इससे सारे option गलत हो जाएगे करके परहा वरना से गम तो ऐसा भी नहीं option B होगा हमेशे एक जैसा तापमान बना के रखते हैं और यह कैसे होता है क्यों सरी सर्फ उभैचर जो है ठंडे खून वाले जानवर बोले जाते हैं cold-blooded animal और जो मनुष्य होगा यह आपके चितनी भी स्तंधारी हो गए जिसमें मनुष्य भी आता है और जितनी भी चिडिया हो इनको गरम खून वाला जानवर का जाता है current क्योंकि इन में पाई जाती है क्या पसीने की गरंतिया स्वर्ट लेंड्स जो शरीर के तापमान को काबू करके रखती है इसलिए हम लोग शीत निंद्रा में नहीं जाते हैं जैसे उबहेच और सरीतर चले जाते हैं ठीक है तो उसका सही उत्तरों का option भी आगे बढ़ते हैं चंद मनी आईए सेकेडमी बीपेसी 68 के लिए लेके आया क्लास और टेस सीरीज इसमें जीएस की टेस्ट और क्लास सीरीज हमारे दो अक्टूबर से शुरू हो गई है और यहां 49 टेस्ट पून रूप से डिसकेशन के साथ कराये जाएंगे आप लोग अधिक जानकारी के लिए 800-2255-086 पर कॉल करके अधिक जानकारी टाप्ट कर सकते हैं प्रश्ण नंबर 898 आपके सामने है प्रश्ण देखे आप से क्या पूछ रहा है कि विच अफ द फॉलेग इस इन इंसेक्टिव उरस प्लांट आपको इसमें से मासाहरी पॉते हैं या कीट भक्षी पॉदा कह लिजिए उसका चैन करना है बनाइब आपके आप्षिन क्या क्या दियर हिए पहला दिंगऊ पिचर प्लांट रिखे दूसरा दिया हिए बटर वर्ट आप्षिन सी दियर वीनस फ्लाइट रै ब dab रोप्षिन डिध्य कोभराल लीदर उकемся कोई नहीं इक से अधिक ब DAN पॉतन इन में स definition तो देख इसका स यह सभी कीट भक्षी है कैसे यह option है कैसे पहले पेड़ को क्या जरूरत पड़ी कीट भक्षी होने की दूप है जमीन है पानी है क्या जरूरत पड़ी तो दिखे यह पौधे आम तोर पर ऐसी जगह उपते हैं जहां मिट्टी में पोशक तत्मों की कमी रहती है और कुलम यह अमली मिट्टी में है जो acidic soils होती है वहां पाए जाते हैं और nitrogen की कमी है उसको पूरा करने के लिए ऐसे पौधे हैं वो कीट भक्षी होते हैं मतलब जो चोटोटोटोग कीड़े होते हैं उनको पकड़ लेते हैं और अपने nitrogen की कमी पूरी कर लेते हैं आम जैसे pitcher plant है तो pitcher का उसमें केरे था कुछ तर्ण पदार्त होता है लिकोट भरा रहता है और चिप चिपा होता है जैसे इसे कोई भी कीड़ा आके बैठता है इसके किनारे फिसल कर अंदर घर जाता और उसमें फस जाता है उसके बाद इसका धकन मंद हो जाता है उपर से और यह उसको दिमे धीमे उसी तरल पदार्त है वो उसकी कीड़ों को पचा लेता है यह तो हो गया पिचर प्लान्ट आपका बटर वर्ट तो बटर वर्ट में क्या होता है ना प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् लीली टो कोपरा लिली भी न एक तरह का पिचर प्लांट ही यह तरह की वराइटी है यह आमतरपर मिलता है गोपरा लीली कैलिफोर्निया में अमरीका में ओफिधे चारों ही सही इसके है एंवे बताई दिया प्रश्न नमबर 8988-988 एक सही उतौर पूच्छा जा चुका है औ आज आगे बढ़ते हें प्रॉश्ण 789 आपके सामने है प्रॉश्ण 899 किह रहा है कि ईए प्लारेंगने अच्छान आन थन्वी प्लान इइस घ्रफोर्वाट फूर्स आखने वाले पौदे किया कहला ही तो क्या है hydrophite क्या होगा है वो पौदे जो पानी के पास उखते हैं है ना hydrophite का उधारन कमल का पौदा कमल का जो फूल होता है पानी में उखता है सारे जलिये पौदे होते हैं वो hydrophites क्या लाएंगे हेलोफाइट्स खारी मिट्टी या खारे पानी के पास उगने वाले पौदों को हेलोफाइट्स का चाता है तो अंदरी विरक्ष अभी उधारन दिया था आपको राइजोपोरा एक होता है राइजोपोरा भी इसी का उधारन है हेलोफाइट्स का फिर जीरो फाइट्स इनागफनी का पौधा मरुस्तल में उखता है डेजर्ट एरिया में ले तो फाइट्स अभी बात की थी वह पौधे जो चटानों पर उखते हैं ठीक है हमने देख लिए सही उत्तर हो गया इसका ऑप्षिन बी आगे बढ़ते हैं प्रेश नंबर 900 आपके सामने है प्रेश पूछ रहा है कॉर्ट किस पौधे से प्राप्त होता है कॉर क्या होता है पहले जमाने में क्या था जो बोतले थी उसमें धक्कन वाला सिस्टम नहीं आता तो जो आजकल हम लोग देखते हैं कि इसमें आप धक्कन को घुमा के बंद क कर लेते हैं तो समय इजात नहीं हुआ था मेटल का तो प्लास्टिक के भी रक्कन आने लगे हैं को समय पहले तक अल्मूनियूम के बने होता थी तो पहले की सामवाने में क्या हो तो बोतल को बंद करने के लिए कौर का इस्तमाल होता था आप लोगों ने बच्पन में शाय वहा कहां से जहां पर वाइन बनती थी इटली और मेडिटेरियन के इलाके में है तो वाइन की शराब को बंद करने के लिए कौर का जातू यह तो उसके पीछे की कहानी होगे तो अब यह किस से उत्पन होता तो जाहिर सी बात है यह कुछ ऐसे पेड़ से उत्पन होगा जो इसा तो है नहीं कि शराब बन रही इटली में और कौर का रहा है जो है भारत से जिस जमाने की मैं बात कर रहा हूं उसमें तो ट्रांस्पोर्टेशन की भी सूधा इतनी अच्छी नहीं थे आजकल तो हवाई जहाज है उसमें तो पानी के जहाज जोगी तो अधाई मीना र और एरगेंवॉन ठातक है या ओपरोकत मैं और सो कोई नहीं तो देखें जो कार्ग है यह बनता है ओक रक्ष से अ ना ओक रक्ष यह इटली और उस इलाके में भाहत आयत में पाय जाते हैं उनिक की जो तणा है उसी से बनता है व्यक्ष तनी की लखडी से- ठीक है आभ यह कोई बहुत बड़ा व्रक्ष नहीं है यह काटे दा चोटा सा चुट मुटी पाउदा है जो आपको मिल जाएगा जाग खेत के आसपास है यह तरह का वीड है वीड से मतलब जंगली पाउदा है और कांटेदार होता है और इसको बोलते हैं दूसरा नाम है इसका इंडियन पॉपी भी बोलते हैं और देखिए इसका इस्तेमाल कहां होता है जो हमारे यहां सरसों का तेल आता है तो सरसों का जो दाना होता है वो और एरगेमॉन इसका जो दाना होता है दोनों देखने में एक जैसे होते हैं बिल्कुल है ना आप अंतर नहीं कर सकता है अगर दोनों को खराब कर देता है इसलिए मैंने डाला था कि चलिए एक आपको एडिशनल इंफॉर्मिशन पता चलिए प्रश नमबर 900 का देखा हमने सही उत्तरों के अप्शन भी आगे बढ़ते हैं प्रश नमबर 9001 आपके सामने है प्रश नमबर 9001 पूछ रहा है कुनैन क्वेशन पता है कि जो कुनैन है वो किसे सिंखोना का पेड होता है उसकी छाल से मिलती है और सिंखोना का जब पेड है तो फिर नेश्रल प्रडॉक्ट हो गया क्या प्राक्तिक उत्पाद को प्रत्तिक करने के लिए सिंखोना का पेड अब इतने रहे नहीं डिमांड जादा है तो कहिना कि सिंखोना बना लिए सस्ता भी पड़ेगा और बहुतायत में बनाया जा सकता है आपके ऑप्शन क्या क्या दिये हूं इसमां ऑप्शन दिया है क्लोरोक्विन ऑप्शन भी टेटरसाइलिन ऑप्शन और फी सलेंट टीं युरो मैंटाइसिन ओप्शन फाक्व इसे कोई नहीं तो देखे पहली छी मलेर्या होता है प्रोटोजवा से में कि गहनुद में मक्छर लेके जाते हैं और प्रोटोजुद्वा का नाम क्या प्लास्मोडियम प्लास्मोडियम नामा प्रोटोजुद्वा से लेजम के उसके मलेरिया के इलाज में दी जाती थी ये भी बात समझ में आ गई एक ये प्राक्तिक उत्पाद है ये बात पता चल गई ठीक है आपको एडेशन इंफोर्मेशन पता चल गई अब इस प्रशन पर आते हैं तो अभी कोवेड के दौरान आप लोगों ने सुना होगा एक द और उख हुआ साथी साथ भारत ने कई देशों को भेजी वी यही इसका सही उत्तर है यह बात हमें पता चल गई अब बाकियों पर चर्चा कर लें टेट्रासाइलिन क्या है तो टेट्रासाइलिन जो है एक तरह की एंटीबाइटिक है और एंटीबाइटिक का मुक होता है बैक्टिरिया को रोकने के लिए ठीक है तो टेट्रासाइलिन दी जाती है निमोनिया के लिए किसी व्यक्तिव को निमोनिया हो गया तो इसका इस्तमाल करते हैं टेट्रासाइलिन का ओप्शन सीगर है एंपी साइलिन एंपी सिलिन जो है यह एक तरह की पैंसिलिन है पैंसि इस्तिमाल होता है प्लाइग और कोलरा के रोगी के लिए क्लोरो मैटाइसिन दीए जाती है प्रेश्न नंबर नौ से एक का सही उत्तर गया होगे option एक बाकी पर हमने additional information देख लिए आगे बढ़ते हैं चन्द मनी आईए सेकेडमी 67 और 68 BPSC परिक्षा के लिए लिक्षा के लिए means optional course जिसमें history, geography, psir, philosophy, lsw, home science और sociology की classes होगी और आप लोग अधिक जानकारी के लिए 800-20055086 पर फोन करके अधिक जानकारी टाप्ट कर सकते हैं प्रेश्न नंबर 902 आपके सामने प्रेश्न पूछ रहा है मुमफली के पॉदिक जो है क्या दिखाता है इसमें क्या वो positive geotrophic है, सकरात्मक geotrophic है, नकरात्मक geotrophic है इसमें कोई geotrophism नहीं पाया जाता यह डी जमीन पर partial root से बढ़ता है अब देखे समझते हैं geotrophic क्या होता है Geo का मतलब है प्रत्वी और ट्रॉफिक हो गया growth इसको समझते है positive geotrophic हो गया तो प्रत्वी का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना ग्रुत्वाकर्शन जो बल है वो क्या करता है अगर यह प्रत्वी की सत्य है तो किसी भी चीज़ को नीचे की तरफ खीशता है उसके केंद सकरात्म क्या होगा इसके विपरीद दिशा में जाए तो जो जड़े होती है वो हमेशा positive geotrophic होती है क्यों वो प्रत्वी की सत्य की नीचे बढ़ती है और केल्स की तरफ बढ़ती है जबकि जो तना है वो ग्रुत्वाकर्शन बलके दूसरे विपरीद दिशा में बढ़त परंतु वो कलियां जाके जैसे ही खिली उसके बाद जाके जमीन के नीचे गुज जाती है अगड़ा करके और नीचे फिर उसमें मुंगफलियां लगती है तो जो आपका मुंगफली का पौदा है यह positive geotrophic दिखाता है कली के संदर्प में बात हो रही है तो सकारात्मक geotroph दिखाएगा बाकि सब जितने हैं उनकी कलियां जो है वो negative geotrophic उपर के तरफ बढ़ेगी ठीक है तो प्रश नंबर 902 का सही उत्तर होगी option A आगे बढ़ते हैं प्रश नंबर 903 glow warm क्या है जुगनू उनमें से क्या है एक आर्थोपोड़ा है एनलिडा है मुलस्का है कि नि मुलस्का भी हमने देखा पीछे ऑक्टोपस आती है और जो नीमिटोड्स है परजीवी होते है इसमें आपके टेप वार्म वगएर आते है ठीक है आप जुगनू में क्या होता है ना बायो लुमिनेंस की प्रक्रिया होती है अब यह क्या होता है सीधा साथ बायो का मतलब जैफ और लुमिनिसेंट मतलब चमकना तो जैफ मतलब जो जैविक तरीके से चमके उसको बायो लुमिनिसेंट कहते है शब्द बड़ा अलग सा है इसलिए यहां लिखती है प्रक्रिया वही है जुगनू पहले तो बहुत आय आगे बढ़ते हैं प्रशन नमबर 904 आपके सामने है प्रशन पूछ रहा है कि निमलिखित में सो कौन सा कथन सही नहीं है आपको गलत कथन का चुनाफ करना है आपके option दिये हुए coral says no circulatory system coral में कोई परी संच्रन तंत्र नहीं होता यह बात तो सही है जो coral होते हैं पानी की इंचे वह क्या है उनमें नहीं होता ना कोई भी परिशन चंत्र उनमें exoskeleton पाया जाता है उनका जो कंकाल है वह बाहर ही होता है ठीक है और परिशन चंत्र नहीं हो तब पानी उनके आर पार जाता है बरपूर मत्रा में अर्ठीक है दूसरा क्या कह रहा है इन bonny fish swim bladder usually present ऐस ठीक उनको तैरने में बदद करता है यह बात सही है option c क्या करा है all echinodermata are viviparous सभी echinodermata क्या होते हैं जो आपकी सितारा मशली होती starfish वो इकाईodermata के मीचरा के भीतर आती है और एकाईodermata आमोमन पानी के नीचे पाए जाते है ठीक है अब viviparous क्या हो गया viviparous या जिव होते हैं जो अपने बच्चों को पैदा करते ना कि अंडे देते हैं जो अंडा देगा वो अंड़ एक गाए तो जो जनमा वो आंड़ कालाएगा तो जो ओविपarous होते हैं वो ऐससे जीव होते जो अंड़ा देता हैं पिर उस अंड़े से कुछ दिन बाद नुगे जो है नए जीव का जन्म होता है और viviparous ऐससे जीव होते हैं जो सीध्य अपने बच्चों को जैसे जितने भी स्थन्धारी होगे तो एकायनों डर्माटा जरैयुज्ज नहीं होते जो गलत डी ऑपशन क्या क्या रहा है दी ऑपशन क्या रहा है मेडकों में निशेचन भाय होता है ये बात सही जो मेडक हो गया उसमें क्या होता है मादा और नर दोनों का जो जाते हैं और फट्रम Central पानी में एक और फिर स में दिमे दिमे ड़ेड़ना करें गजाता है थाई और संद्धारीओं की बात करें आप और शरी शर्पों की बात करें आप चिडिया की बात करने को इस सब में लीव करें अंदर हो है ठीक है और कई मचलियों में भी फर्टलाइजेशन अंदर होता है ठीक है तो यह बात सही है गलत का चैन करना था ऑप्षिन सी गलत है आगे बढ़ते हैं और यही सही उत्तर हो गया इसका प्रेश्ट नंबर 905 आपके सामने प्रेश्ट में पूछ रहा है विच ऑफ दा फॉलिक इस नॉट अ मैमल लिम लिकित में जो कौन इस्तनपाई या स्तनधारी नहीं है आपके ऑप्षिन दीवें समुद्री गाय समुद्री घोडा समुद्री शेर या चाइनिस सीड यह चीन समुद्री घास खाता है इसलिए इसको समुद्री गाय का जाता है आला कि गाय इसा देखने में बिल्कुल नहीं होता ठीक है और यह हमारे यहां जो गल्फ ऑफ मन्नार है तमिलाडू के पास वाला चेत्र वहां यह पाई जाती है सनक्षित जी ऑप्षिन भी किरें समुद् कि घोड़ा एक मचली है इसतन पाई नहीं है जबकि समुद्री का आएक स्तन पाई आगे बढ़ते हैं समुद्री चेर जो सीलाइंड है यह भी किस्तंधारी है यह आप एक बड़ी सील मचली समझ लेजीए पानी के बाहर सास लेता है और पानी में मचली का शिकार करने के ल यह कोई पानी में रहने वाला जीव नहीं है यह प्रकार का हिरण ही है जो समूद्र के आसपा तट पर जो घास उगती है वह इसका मुख्य भोजन चायना में पाया जाता है उसी के पास रहता और उसी को खाता है तो यह चार पाया है चीनी समूद्र के रहन इसमें से इस्तनपाई नहीं है कि खोज करनी थी ऑप्षन भी सही हो गया आगे बढ़ते हैं चन्दमनी आई एस अकडमी और सट भी वीपेसी परिक्षा के लिए लिए क्लास और टेस्स सिरीज यहां जीएस की क्लास हमारे दो अक्टूब बढ़ते शुरू हो गई है एक तालस टेस्स पून रूप से डिसकेशन के साथ कराए जाएंगे आप लोग अधिक जानकारी के लिए 800-2255-086 पर कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं प्रश नंबर 950 तक आज हम लोगों ने चर्चा कर लिए कल हम लोग फिर ह अधिर होंगे सेक्शनल वाइस जो हम लोगों ने अपने क्वेशन डिसकेशन की जो चंकला इसको आगे बढ़ाएंगे तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद